Namaskar Dosto दोस्तों कई बार क्या होता है कि हम अपना निवास स्थान जब चेंज कर लेते हैं, यानी कि एक स्थान से दूसरे स्थान में चले जाते हैं, तो क्या होता है कहीं पर हमें कुछ काम करवाना होता है या फिर बैंक के अंदर खाता खुलवाना हो या फिर कई काम होते हैं, स्कूल के अंदर एडमिशन कराना हो, तो हमें अपने aadhar card के अंदर address को बदलवाना पड़ता है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है कि aadhar card के अंदर address तभी चेंज होता है जब आपके पास कोई वैलिड डॉक्यूमेंट हो, ठीक है, तभी आपके aadhar card के अंदर address चेंज होता है। लेकिन दोस्तों आपको इस video में ये बताने वाला हूं कि आप अपने aadhar card के अंदर address को कैसे बिना address proof के सहायता से आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों यदि आपको भी जानना है कि आप अपने aadhar card के अंदर address कैसे बिना किसी address proof के सहारे चेंज कर सकते हैं, तो हमारे video के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा, क्योंकि दोस्तों इस video में बड़े आसानी से और सिंपल भाषा में सब कुछ मैं आपको समझा दूंगा। दोस्तों मैं सूर्यप्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical। दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की video है शुरू करते हैं। Namaskar Dosto दोस्तों इस video में हम ये सीखने वाले हैं कि यदि आपको अपने aadhar card के अंदर address को बदलना है online और आपके पास किसी प्रकार का कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है, यानी कि आप without डॉक्यूमेंट अपने aadhar card के अंदर address को कैसे online घर बैठे चेंज कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल पर विजिट करना होगा और गूगल पर विजिट करने के बाद में आपको यहाँ पर सर्च करना है लिखकर UIDAI। यहाँ पर देखिए आपको लिखकर सर्च कर लेना है। रिसेंट के अंदर देखिए यहाँ पर ऑलरेडी मैंने सर्च कर रखा है, इसके ऊपर वापस क्लिक करके मैं सर्च कर लेता हूँ। तो इसके ऊपर मैंने क्लिक किया और जैसे मैंने क्लिक किया सबसे ऊपर जो वेबसाइट आएगी UIDAI aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके ऊपर अगर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का लुक नजर आने वाला, देखिए अभी लोडिंग ले रहा है। यहाँ पर देखिए ये वेबसाइट इस प्रकार कुछ नजर आने वाली है, UIDAI यानी कि unique identification authority of India, मतलब aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आपको अपना aadhar card को address update करना है, ठीक है। तो address update करना है और आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आएगा अपडेट your address online, ठीक है, इसके ऊपर करना आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर देखिए address को चेंज करने के दो तरीके हैं। यहाँ पर देखिए प्रोसेस टू अपडेट address, यहाँ पर इस वाले ऑप्शन के यदि आप सेलेक्ट करते हैं तो आपको कोई डॉक्यूमेंट देकर सेलेक्ट कर कर डॉक्यूमेंट को और डॉक्यूमेंट के सहारे अपने aadhar card को चेंज करा सकते हैं। लेकिन यदि थोड़ा नीचे आते हैं तो यहाँ पर देखिए request for address validation letter, इसके सहारे यदि आप चेंज करते हैं तो आपको किसी प्रकार का कोई भी डॉक्यूमेंट की आवश्यकता नहीं होगी, आपको किसी पड़ोसी के aadhar card की आवश्यकता होगी, मतलब उसके पास aadhar card होना चाहिए जो आपका पड़ोसी है, ठीक है, उसका aadhar card यदि आपके पास होगा तो आप आराम से अपने aadhar card को चेंज करा सकते हैं address, ठीक है। तो क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है request for address validation letter, इसके ऊपर हमने क्लिक किया। यहाँ पर दोस्तों देखिए हमने क्लिक किया, यहाँ पर कह रहा है कि ये जो सिस्टम है in the absence of document proof, यानी कि जो सिस्टम उन लोगों के लिए है जिनके पास कोई डॉक्यूमेंट प्रूफ नहीं है, तो आप अपने aadhar card के अंदर address को अपडेट कर सकते हैं। वो लोग किसके सहारे, अपने फैमिली मेंबर के aadhar card के सहारे या फिर रिलेटिव या फिर फ्रेंड या फिर लैंडलॉर्ड, किसी के मतलब किसी एक के सहारे उसके aadhar card का यूज करके आप अपने aadhar card के अंदर address को बदल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मतलब जो आपको अपने aadhar card के अंदर जो भी address करवाना है उसके लिए क्या करना, आपको अपना यहाँ पर देखिए लॉगिन करना होगा अपने aadhar card के सहारे। तो सबसे पहले आपको अपना यहाँ पर aadhar card दर्ज करना होगा जिसके अंदर आपको aadhar card चेंज करना है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर आधार नंबर दर्ज कर लेते हैं।
यहाँ पर देखिए मैंने अपना aadhar card नंबर प्लस आपको यहाँ पर इस कोड को इसके अंदर आपको दर्ज करना है, फिर यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपके aadhar card के अंदर मोबाइल नंबर रजिस्टर होना चाहिए। यदि आपके मोबाइल नंबर यदि आपके aadhar card के अंदर मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो आप मेरे एक video है, उस video को देखकर, उस video को कम से कम लोगों 10 लाख लोगों ने देख रखा है, उस video को आप देखकर आराम से अपने aadhar card का मोबाइल नंबर को बदल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हैं और अपना ओटीपी मंगा लेते हैं। यहाँ पर सेंड ओटीपी मैंने क्लिक किया और वन टाइम जो पासवर्ड है मेरे aadhar card के ऊपर आ चुकी है, देखिए आ चुका है। अब मैं इसको यहाँ पे दर्ज कर लेता हूँ। और देखिए मैंने ओटीपी दर्ज कर दिया, ओटीपी जो आई थी, और वहाँ पे लॉगिन पे मुझे क्या करना है, क्लिक करना होगा। तो चलिए लॉगिन पे क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है, ये काम हो गया आपके aadhar card का। अब आपको यहाँ पर अपने जिसके aadhar card के सहारे अपना मतलब पड़ोसी के aadhar card के अंदर मतलब अपने फैमिली या फिर जो भी आप आपके आसपास रहता है उसके aadhar card के सहारे आपको मतलब अपना address को बदलना है, तो उसका aadhar card आपको यहाँ पर दर्ज करना होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर कह भी रहा है कि आपको एंटर your address verifier, मतलब कि आपको उस वेरीफायर जो जिसका आप aadhar card यूज कर रहे हैं उसका यहाँ पर आपको aadhar card नंबर दर्ज करना होगा। तो चलिए हम दर्ज कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपना पड़ोसी का यहाँ पर aadhar card नंबर डाल दिया है। फिर यहाँ पर सेंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करना होगा। ध्यान रखिए सेंड रिक्वेस्ट जैसे क्लिक करूँगा तो इस पड़ोसी के aadhar card के अंदर जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उसके मोबाइल नंबर पर एक लिंक जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम उस लिंक को सेंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करके भेज देते हैं। तो यहाँ पर देखिए कह रहा है कि your request for Aadhaar validation letter is initiated, ठीक है। यानी कि आपको आधार मतलब जो कह रहा है रिक्वेस्ट भेज दी गया है, आपके पड़ोसी के मोबाइल नंबर पे एक एसएमएस भेजा गया है, उसके अंदर एक लिंक होगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको मतलब वेरीफाई करना होगा उसको, ठीक है। तो चलिए वो लिंक मेरे ऊपर आ चुकी है, मतलब मेरे पड़ोसी के मोबाइल के ऊपर आ चुकी है वो लिंक। तो चलिए आपको हम दिखा देते हैं। तो दोस्तों ये देखिए मेरी मोबाइल मतलब ये मेरे पड़ोसी के मोबाइल के ऊपर एक लिंक आई होगी। यहाँ पे देखिए यहाँ पे ऑलरेडी बता रहा है ये लिंक आ चुकी है। तो उसके मोबाइल को लेकर आपको क्या करना है, उसको बोलना है कि एक लिंक गई होगी, उस लिंक को क्या करना है आपको क्लिक करके अपना ओटीपी दर्ज कीजिए। जैसे आप वो लिंक, जैसे आपका पड़ोसी अपने मोबाइल के सहारे उस लिंक पे क्लिक करेगा तो उसके मोबाइल पर रजिस्टर मोबाइल नंबर पर वापस एक मतलब ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को वहाँ पे दर्ज करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कह भी रहा है कि मतलब ये बंदा आपसे अपना aadhar card के अंदर मोबाइल नंबर चेंज करवाना चाहता है। तो अपने पड़ोसी को बोलना इस लिंक पे क्लिक कीजिए, तो अपना आपका पड़ोसी इस लिंक पे क्लिक करेगा। यहाँ पर देखिए ओटीपी आ चुकी है, ठीक है। इस ओटीपी को अभी दर्ज करना होगा। अभी लिंक यहाँ पे देखिए खुल रही है धीरे धीरे, ओटीपी उससे पहले ही आ चुकी है हमारे पास। अब यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि देखिए ऑलरेडी मतलब कह रहा है कि आप एक वेरीफायर है, मतलब आप पड़ोसी हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, उस ओटीपी को यहाँ पे दर्ज करना होगा, मतलब ये सब काम आपका पड़ोसी कर रहा है अपने मोबाइल के अंदर, ठीक है। तो चलिए मैं बता देता हूँ, ओटीपी आ चुकी है। ओटीपी यहाँ पर देखिए आई हुई है, ओटीपी को हम यहाँ दर्ज कर लेते हैं, सात सौ छत्तीस छः सौ सतहत्तर, ठीक है। अब क्या करना है, ये करके फिर आपको इस कैप्चा को इसके अंदर फिलअप करना है। ये सारा काम आपका पड़ोसी कर रहा है या फिर उसका मोबाइल लेकर आप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ पर देखिए ओ टी मतलब इस कैप्चा को यहाँ पर दर्ज कर दिया है, प्लस यहाँ ओ टी पी जो आई उसको भी दर्ज कर दिया है। अब वेरीफाई ओ टी पी अगर आपको क्लिक करना होगा। जैसे वेरीफाई ओ टी पी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए कह रहा है you have successfully given your consent for using your Aadhaar address, यानी कि आपके पड़ोसी ने अपना काम पूरा कर दिया है। अब क्या करना है, देखिए अब आपके मतलब एक एसएमएस आया होगा। जैसे आपने वहाँ पर अपना वेरीफाई मतलब अपना ओटीपी को वेरीफाई किया तो वापस पड़ोसी के मोबाइल पे वापस एक लिंक आएगा, ठीक है। उस लिंक पे क्या करना है, ये सारा काम अभी पड़ोसी के मोबाइल के अंदर हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको एक एस आर ए नंबर मिल चुका है, your S R A number is, ठीक है, ये एस आर ए नंबर मिल चुका है। आपको इस लिंक पे क्लिक करना है, ठीक है। देखिए नीचे एक लिंक दिया गया है, इस लिंक पे करना आपको क्लिक करना है। ये सब काम पड़ोसी के मोबाइल पर भी हो रहा है। यहाँ पे इस लिंक पे हम क्लिक करके चलते हैं। फिर आपका पड़ोसी यहाँ पर देखिए जो उस एसएमएस के अंदर एस आर नंबर जो मैं आपको बता रहा था वो एस आर नंबर यहाँ पर क्या करना है, आपको दर्ज करना है। तो चलिए उस वापस हम देख लेते हैं कोई एस आर ए नंबर क्या था। ये सब आप अभी आपका पड़ोसी कर रहा है। इस एस आर ए नंबर को पड़ोसी आपका यहाँ पे देखिए कर लेंगे। यहाँ पे हम क्या करते हैं, कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करने के बाद में आपका पड़ोसी यहाँ पे उस एस आर नंबर को दर्ज कर लेगा। ये काम आप खुद भी कर सकते हैं उसका मोबाइल लेकर। और फिर यहाँ पर इस कैप्चा को यहाँ फिलअप कर लेते हैं, ठीक। अब ये काम हो चुका है। आप यहाँ पे सेंड ओ टी पी अगर आपको क्लिक करना है, सेंड ओ टी पी जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए मतलब कह रहा है कि आ, मतलब आपके पड़ोसी का जो मतलब address है आपके aadhar card के ऊपर अब दिखाएगा, उसके लिए यहाँ पर ओटीपी दर्ज कर दीजिए। तो ओटीपी यहाँ पर देखिए आ चुकी है, ओटीपी नई नई आई है, तीन सौ चौरासी आठ सौ इक्यानवे, तीन सौ चौरासी आठ सौ इक्यानवे, ठीक है। ऐसे करके क्या करना है, आपको यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। ये सारा काम अभी मतलब आपके पड़ोसी के मोबाइल में ही हो रहा है। यहाँ लॉगिन पर हमने क्लिक कर लिया। अब यहाँ पर देखिए कौन सा address होगा। Address यहाँ पर देखिए दिखा रहा है कि ये address जो है पड़ोसी का address है, मतलब पड़ोसी यहाँ पर अपने address देख रहा है, यही address आपके मोबाइल नंबर पर हो जाएगा, ठीक है। तो यदि आपको मतलब यही रखे देना है तो आप मतलब रहने दीजिए, वरना आप यहाँ पर एडिट इन लोकल लैंग्वेज, आप लोकल लैंग्वेज में मतलब बदलाव कर सकते हैं। ये आप चेंज नहीं कर सकते, लेकिन लोकल लैंग्वेज बदलाव कर सकते हैं, मतलब भाषा चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर ये जो इंग्लिश में लिखा हुआ है इसको आप भाषा चेंज कर सकते हैं। नहीं करना है तो यहाँ पर ओके पे क्लिक करिए, टिक कर लीजिए यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हम टिक कर लेते हैं और टिक करने के बाद में सबमिट पे क्लिक कर लेना है। इतना काम सब आपको पड़ोसी को करना होगा, ठीक है। उसका मोबाइल लेकर आप भी खुद भी कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है। अब यहाँ पर देखिए your address validation letter request has been successful submitted, you will receive the letter via post, please log in using the secret code in the letter to complete your address update request.
अब यहाँ पर आपको समझना होगा कि अब आपने अपने पड़ोसी के aadhar card के सहारे सब कुछ कर दिया है। अब क्या होगा कि आपके उस address के ऊपर एक लेटर आएगा, वो लेटर हो सकता है एक महीना तीन महीने तक आ सकता है, ठीक है, मतलब लंबा से लंबा तीन महीने लग सकता है। बाकी हो सकता है कि पंद्रह बीस दिन में वो लेटर आपके घर तक पहुंचा दिया जाए पोस्ट के जरिए। उस लेटर के अंदर एक सीक्रेट कोड होगा, ठीक है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ सीक्रेट कोड होगा। उस सीक्रेट कोड को जैसे आप दर्ज करेंगे आपका aadhar card चेंज हो जाएगा। अब चलिए आगे का हम सिस्टम बताते हैं। ये पड़ोसी का मोबाइल है और पड़ोसी के मोबाइल को अब रख देते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पर हमने छोड़ा था, मतलब पड़ोसी को मतलब मोबाइल ले लिया था, तब तक यहाँ पर हम रिक्वेस्ट है, ठीक है। अब आपको मैंने बता दिया कि वैलिडेशन लेटर आपको रिक्वेस्ट भेजी जा चुकी है। अब आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए वो जो वैलिडेशन लेटर है आपके घर पे आ चुका है, आपने उसके अंदर का सीक्रेट कोड भी देख लिया है। अब आपको जाना है बैक। अब मान लीजिए आपका आधार वैलिडेशन लेटर आपके घर पे आ चुका है, अब आपको सीक्रेट कोड दर्ज करना है। यहाँ पर हम नीचे जाएंगे, यहाँ पर देखिए वापस एक ऑप्शन आ रहा है अपडेट योर address online, इसके ऊपर अगर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए प्रोसेस टू अपडेट address, ये फर्स्ट वाला ऑप्शन था, सेकंड वाला ऑप्शन हमने अभी जस्ट यूज किया। तो इस ऑप्शन के सहारे आपको एक लेटर मंगाना है आपके घर के ऊपर, वो लेटर मान लीजिए आपके घर पे आ चुका है। यहाँ पर देखिए कह भी रहा है कि आपका वैलिडेशन सीक्रेट कोड 180 दिन के अंदर आपके घर तक लगभग पहुंचा दिया जाता है। ये अधिकतम सीमा है 180 दिन तक, ठीक है, बाकी उससे पहले लगभग आ ही जाता है। तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं, आ जाएगा तो आप उसी टाइम आपका address आराम से बदल जाएगा। तो फर्स्ट वाले ऑप्शन क्या करना है, आपको यूज करना है। यहाँ पर जैसे आप यूज करेंगे तो आपको अपना aadhar card नंबर डालना है, ध्यान रखिए अपना aadhar card नंबर, पड़ोसी को आप भूल जाइए, ठीक है। अब यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना होगा। यहाँ पर अपना आधार नंबर प्लस ये जो कैप्चा नजर आ रहा है इसके अंदर दर्ज करके फिर यहाँ पे सेंड ओटीपी क्या करना है, आपको क्लिक कर लेना है। चलिए हम क्लिक कर देते हैं। जैसे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे मतलब एक ओटीपी आएगा जो रजिस्टर है aadhar card के अंदर आ चुका है। इसको मैं दर्ज कर देता हूँ तीन सौ पंद्रह दो सौ सत्तर। ये यहाँ पर ओटीपी आ चुका है आपका, और यहाँ पे लॉगिन पे करना आपको क्लिक करना है। ये सारा काम आपके aadhar card के ऊपर अब होने वाला है। अब यहाँ पर समझने वाली बात है कि देखिए यहाँ पर कह रहा है कि update address via address proof, ठीक है। तो आपके पास address proof तो है नहीं, लेकिन आपने वैलिडेशन लेटर आपने मंगा रखा है जिसके ऊपर एक सीक्रेट कोड आपके पास आया हुआ है, ठीक है। तो इस ऑप्शन का क्या करना है, आपको यूज कर लेना है। चलिए हम इसका यूज करते हैं। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है दोस्तों कि देखिए अब कह रहा है कि आप अपना सीक्रेट मतलब सीक्रेट कोड जो है उसको दर्ज कर दिए। अब मैंने यहाँ पर आपको समझाने वाली बात यह है कि मैंने अभी वैलिडेशन लेटर के लिए रिक्वेस्ट भेजी है जो 180 दिन के अंदर लगभग 15-20 एक महीना के अंदर आराम से वो आ जाएगा। मतलब 15-20 दिन से लेकर एक महीने के अंदर वो वैलिडेशन लेटर आपके घर तक पहुंचा दिया जाएगा। उसके ऊपर सिक्योरिटी मतलब सीक्रेट कोड नजर नजर आएगा, उस सीक्रेट कोड को यहाँ पर आपको दर्ज कर लेना है। हालांकि अभी तक आया नहीं है, तो जब आएगा तो एक और नई video लेकर आऊँगा, लेकिन आप तो आराम से कर सकते हैं, यहाँ तक प्रोसेस आपको करके रख लेना है, ठीक है। जब आएगा तो वापस हम यहाँ पर सीक्रेट सीक्रेट कोड दर्ज करेंगे और प्रोसेस पे क्लिक करेंगे, फिर लास्ट में एक ओटीपी आएगा आपका aadhar card के ऊपर और दर्ज करते ही आपका aadhar card के ऊपर जो address है आराम से बदल जाएगा। यानी कि ये पूरा प्रोसेस वो है जिसके सहारे आप अपने aadhar card के ऊपर address बिना किसी डॉक्यूमेंट यानी कि पड़ोसी के aadhar card के सहारे आप आराम से बदल सकते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों आपको जानकारी और video कैसी लगी, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया करके video को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे द्वारा बनाई गई हर video आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको समझा दिया है कि आप कैसे अपने aadhar card के अंदर सीक्रेट कोड के माध्यम से दर्ज करके सीक्रेट कोड आप कैसे अपने aadhar card के अंदर बिना address proof के सारे address को चेंज कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों जैसे ही मेरे पास वैलिडेशन लेटर आ जाएगा मैं आपको एक नई video लेकर आने वाला हूं कि वैलिडेशन लेटर कैसा नजर आता है और कैसे आपको पिन कोड दर्ज करना होता है। ठीक है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के साथ हमेशा के लिए बने रह सकते हैं ताकि आप हमारे आने वाले भविष्य में कोई video देख पाएँ। और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि हम जो video बनाए उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों आपको जानकारी और video कैसी लगी, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया करके video को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। और दोस्तों आपको कोई भी पर्सनली प्रॉब्लम हो या फिर कोई बातचीत करनी हो तो आप हमसे डायरेक्ट Instagram पे संपर्क कर सकते हैं, नीचे लिंक दी गई है। और दोस्तों यदि आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद, और नहीं किया है तो मुझे सब्सक्राइब करके रखना चाहिए। आने वाले फ्यूचर में कुछ इस प्रकार की video लेकर आने वाला हूँ, सीधा तौर पर आपके लिए हेल्प साबित हो पाएंगी। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट video में एक अच्छी और शानदार video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।